DrBiswaroop roychowdhury इक्कीस हज़ार रुपये फीस क्यों लेते हैं? यह बात काफ़ी लोगों को काफ़ी दिनों से, सालों से खटक रही थी। आज उसका जवाब विश्वरूप राय जी ने खुद दे दिया है और उनकी बातों को मैं अपने शब्दों में प्रस्तुत कर रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज, Vichar Chakra विद नीरज में आप लोगों का स्वागत है। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, हम आज इसी विषय पे बात कर रहे हैं कि DrBiswaroopRoyChoudhury इक्कीस हज़ार रुपये फीस क्यों लेते हैं और यह रकम एक बहुत ही बड़ी रकम है। फिर वे इतनी ज़्यादा फीस क्यों लेते हैं और किसके लिए लेते हैं और इस पैसे को वे क्या अपने लिए यूज करते हैं? आज इन सभी बातों का khulasa हो चुका है और उसे मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो फर्स्ट नंबर पे उन्होंने जो बताया है कि नहीं, ये जो भी पैसे हैं ये मानवता की सेवा के लिए लिए जाते हैं। ज़रा सोचिए कि एक एक रिसर्च पेपर के वे हज़ारों रुपए, दस हज़ार, बीस हज़ार रुपए उनको देने पड़ते हैं। और उनकी जो एक बुक आई थी एड्स के ऊपर और दूसरी जो बुक आई है कोरोना के ऊपर, इसमें उन्होंने काफ़ी रिसर्च पेपर्स का इस्तेमाल किया है, जिसके लिए उनको अच्छी खासी कीमत चुकानी पड़ती है। तो उनके पास इनकम का जो एक ही स्रोत है और वह स्रोत है जो वे लोगों से जो फीस लेते हैं, इसके अलावा वे और कहीं से पैसे नहीं लेते हैं। उन्होंने एकदम साफ-साफ पहले ही मना कर दिया था कि नहीं, हमें कोई भी डोनेशंस नहीं चाहिए और जो भी डोनेशन है, जो आप हमें डोनेशन देना चाहते हैं, वह डोनेशन आप किसी गरीब को दे दीजिए। फिर रिसर्च करने के लिए भी काफ़ी समय चाहिए और ख़र्च चाहिए, आखिर ये सब कहाँ से आएगा? इसीलिए वे इक्कीस हज़ार रुपये फ़ीस लेते हैं। और भी उन्होंने कई सारी बातें इसके बारे में कही हैं। देखिए, हम जो सभी आम लोग हैं, हम सभी लोगों को कभी भी रिसर्च पेपर पढ़ने, पढ़ने का मौका नहीं मिलता है, न ही हमारी इतनी क्षमता है कि हम लोग इन सारे रिसर्च पेपर को कहाँ से प्राप्त करें, कैसे प्राप्त करें। और जो भी बीमारियों के पीछे, हर बीमारी के पीछे लगभग में एक आजकल अंग्रेजी अस्पतालों में, एलोपैथिक अस्पतालों में जिस तरीके से लोगों को निचोड़ दिया जा रहा है, तो आप सभी लोगों ने इसके बारे में कई सारी कहानियाँ सुनी होंगी और काफ़ी आप लोगों को दिक्कतों का सामना किया गया होगा। तो इनका जो निचोड़ होता है, जो इनका अंदर का जो सच होता है, वे उसे हमारे सामने लेकर के आते हैं। उदाहरण के रूप में मैं आपको बताता हूँ कि जो वे ब-, वे बताते हैं, मैं उन्हें अपने शब्दों में प्रस्तुत कर रहा हूँ। जो ओरल पोलियो वैक्सीन है, जो कि गांव-गांव में हर जगह जा कर के लोगों को, कार्यकर्ताओं द्वारा, सरकारी कार्यकर्ताओं द्वारा लोगों को घर में जा कर के लगाया जाता है, तो उससे हर साल पचास हज़ार नए बच्चे जो कि पोलियो का शिकार नहीं बनते, वे पोलियो का शिकार बनते हैं। अब इतना बड़ा बात, इतनी बड़ी बात हमें कौन बताता है आखिर? और हमसे यह ज़िंदगी भर तो यह सच छुपा ही रह जाता। और पोलियो के बारे में एक और बात बताएँ हैं पोलियो वैक्सीन के बारे में कि जो हमारे जो हो, जो होता है वह बंदर के किडनी से बनता है। ऐसी बात उस जो वैक्सीन का जो बाटल है उस पर भी लिखा रहता है। अब इसमें हम लोगों का अधिकतर हिंदू लोग ही सुन रहे हैं, हिंदू भाई लोग सुन रहे हैं, कहाँ पे धर्म बचा है? जिस धर्म की रक्षा के लिए सभी लोग मरे जा रहे हैं, लड़े जा रहे हैं, कटे जा रहे हैं, कहीं पे धर्म बचा है? लेकिन इस धर्म को हमें बचाना पड़ेगा। इसके लिए वैक्सीन का बहिष्कार करना पड़ेगा, क्योंकि इस पोलियो के वैक्सीन से पहले नंबर पर तो शुद्ध शुद्ध नुकसान हो रहा है। नए लोग पोलियो के बन जा रहे हैं और वे लोग भविष्य में कभी भी ठीक होने का कोई भी चांस उनके पास नहीं है। तो इससे बड़ी ख़तरनाक बात और क्या हो सकती है? दरअसल हमें तो ये भी पता चला है कि इसके पीछे डीपॉपुलेशन एजेंडा चलाया जा रहा है, जो कि न्यू वर्ल्ड आर्डर के भी नाम से है और जॉर्जिया गाइड स्टोन करके कुछ पत्थर भी लगे हैं। ये सारी बातें नेट पे अवेलेबल हैं और उसी का ये वैक्सीन और टीकाकरण एक पार्ट है जो कि प्रस्तुत किया जा रहा है लोगों लोगों के सामने। ज़रा सोचिए, हम बीमार क्यों होते हैं? हम बीमार कुपोषण के कारण होते हैं, हमारे बच्चे बीमार कुपोषण के कारण होते हैं। तो हमें, हम क्या खाए क्या पिए, ये तो कोई पूछने नहीं आता है, बल्कि वे हमें वैक्सीन लगाने के पीछे आ जाते हैं। तो भाई मेरे, खाना खाओगे और सही पोषण प्राप्त करोगे, जिसमें फल हैं, सब्जियां हैं। केवल चावल खा लेने से नहीं ज़िंदगी चलती है, केवल चावल दाल और रोटी से ही ज़िंदगी नहीं चलती, उसके लिए कई सारे न्यूट्रिशन, पोषण की और विटामिन की और तत्वों की आवश्यकता होती है, तभी आपका दिमाग और शरीर कार्य करेगा कायदे से। कितने लोगों के पास इस समय इतना पैसा है कि वे लोग जो भी मानक के अनुसार भोजन कर सकें? अधिकतर लोगों ने हाथ खड़े कर दिए, किसी के पास इसका जवाब नहीं है। तो भाई मेरे, सरकार आपकी भलाई कितना कर रही है आप सभी लोग जान रहे हैं। आप जिस रोड पे चलते हैं उस रोड पे इतने ज़्यादा गड्ढे हैं, पूरा आप लोग टोल टैक्स अदा करते हैं। गांव में सड़कों की हालत कितनी ख़राब है, ये सब चारे सारे चीज़ तो आपकी नज़रों के सामने से नहीं आते हैं। बल्कि अगर कोई थोड़ा सा फीस ले रहा है तो सभी लोग सवाल पे सवाल करते चले जाते हैं और ये भी नहीं सोचते हैं कि ये जो आखिर ये जो इनका एक और जो चल रहा है प्रोग्राम कोरोना से जो बचाने का, जिसके लिए उन्होंने चौबीसों घंटे एक नाइस टीम तैयार करके रखी है, उस टीम पे उनका लाखों रुपए का खर्चा मंथली आता है।
तो कहाँ से आता है ये सब? उनके ऊपर बहुत सारे केसेज दायर हैं, उनके वकील लड़ते हैं इन सारे केसेज को, तो उनके वकीलों का भुगतान कौन करता है? एक चीज़ उन्होंने साफ साफ स्पष्ट कर दिया है कि जो भी उन्हें पैसा मिलता है उस पैसे में से वे अपने लिए कोई बहुत ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करते हैं कि नहीं वैसे वे अपनी अयासी के लिए यूज कर रहे हैं, ऐसी कोई भी बात नहीं है। वे जो भी कार्य कर रहे हैं जन सेवा के लिए कर रहे हैं और आप लोग जो भी पैसे दे रहे हैं उनको जन सेवा के लिए ही दे रहे हैं। अच्छा ठीक है, दूसरी बात है कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं इक्कीस हज़ार रुपये फीस, वे लोग वे लोग उनके वीडियोज़ को देख करके लाभ उठाएं, हम भी उठाते हैं और सभी लोग लाभ उठा सकते हैं। और भी अभी जो कोरोना की जो वैक्सीन जो आने वाली है तो इसके बारे में उन्होंने साफ साफ स्पष्ट कर दिया है कि यह एक आर एन ए वायरस है जिसका कि वैक्सीन नहीं बन सकता है, क्योंकि यह बार बार म्यूटेट होता रहता है। इसमें इतना ज़्यादा उत्परिवर्तन होता है कि इसका सारा गुण संरचना और धर्म पूरे तरीके से बदल जाता है। उदाहरण के लिए एक जाना माना उदाहरण वे देते हैं कि मान लीजिए कि हमें एक हाथी का शिकार करना है, उसके लिए हमें बंदूक की ज़रूरत है, लेकिन वह हाथी थोड़ी देर बाद मच्छर का रूप पकड़ लेता है, तो उसको हम बंदूक से नहीं मार सकते हैं। उसके लिए मच्छर मार अगरबत्ती या फिर कोई और चीज़ जो जो उसके लिए सूटेबल हो उसके लिए प्रयोग किया जा सकता है। वही हाल इस कोरोना का है, इसका वैक्सीन बन ही नहीं सकता है। हाँ, अब की बार जो वैक्सीन लगेगा उससे कितने लोगों के साथ कितनी सारी विसंगतियाँ उत्पन्न होंगी, उनके मेंटल हेल्थ के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, उनके शारीरिक हेल्थ के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, उनके जीन्स कितने ज़्यादा चेंज हो जाएंगे, जिसका प्रभाव आने वाले समय में लोगों की बीमारियों के ऊपर देखा, लोगों के शरीर पर इन बीमारियों का प्रभाव पड़ेगा। आप लोग ये भी जान लीजिए कि नहीं, पुराने समय में जो दो चार सौ साल पहले की अगर बात की जाए तो उस समय लोग कितने ज़्यादा बीमार थे और आज बीमारियां कितनी ज़्यादा हैं। उस समय तो डायबिटीज़ नहीं था, कैंसर भी बहुत कम मात्रा में होते थे। आज आज इतनी सारी दवाएं दी जा रही हैं, लेकिन फिर भी बीमारियों की संख्या, बीमारों की संख्या दोनों बढ़ती चली जा रही है। तो भाई मेरे, सवाल पूछना बंद करो और आप लोग काम करना शुरू कीजिए। उनकी सारी जो भी वीडियोज अवेलेबल हैं उनको दो बार, चार बार, दस बार सुनिए और माइंड का प्रयोग करना आपको पड़ेगा। दिमाग में एक घड़ी चल चलानी पड़ेगी, तर्क घड़ी। मेरा तो चैनल है ही है Vichar Chakra विद नीरज, आपको एक तर्क चक्र भी अपना चलाना पड़ेगा, क्योंकि आप लोगों के पास इतना समय नहीं है, ना हमारे पास इतना समय है कि हम लोग बहुत सारी चीज़ों की जांच पड़ताल कर सकें। कोई हमें कुछ बोल दे और हम उसका khulasa करने चले जाएं। हमें तो उनके वीडियोज़ की मदद से ही सच्चाई को साबित करना पड़ेगा और एक बार उनके फार्मूलाज को अपने जीवन में लागू करना होगा। यदि हम तो कर चुके हैं, हमें तो प्रॉफिट है, फ़ायदा है। यदि आप नहीं किए हैं तो एक बार आइए और उनके फार्मूलाज को अपने जीवन में लागू कीजिए और अपने जीवन को सुखमय बनाइए। ठीक है दोस्तों, नमस्कार। आशा है आपके सवालों का सही जवाब मिल चुका होगा। कृपया मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोगों का आभार।